तो हलो व्रिवन आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूँ सनी पाजी और आमिर खान की मूविस के उपर हम बात करने वाले हैं तो सबसे पहले हमें लाहूर 1947 के बारे में बात करता हूँ उतावल क्यों करते हैं और आप इतने बेताब क्यों रहते हैं देखो यहां पर आप में से बहुत से लोग यह कहरें के लाहूर 1947 पर बात करो मैं बात कर रहा हूँ और मैं बात करता भी हूँ मुझे भी यार फिकर है देखो यहाँ पर मैं आप लोगों को सबसे पहले story के बारे में बता दूँ story एक ऐसी story है जो अजगरवजा साभ ने लिखी है और इस story को लेके कोई भी ये नहीं कह सकता कि ये story बेकार है story में मज़ा ही नहीं आया स्टोरी एक ऐसी स्टोरी है जो कि सिनिमा में पहली बार बनने जा रही है जो प्लेज का शौक रखते हैं उनको पता होगी स्टोरी कैसी है और इन्होंने इस तरीके के प्लेज बहुत बार देखे भी होंगे मैंने बहुत देखे मैंने काम भी किया अब सेनेमा में पहली बार इसको बनाया है तो सिनेमेटर ग्रॉफिक कैसी होगी यहाँ पर हमें फिल्म में देखने के बात पता लगेगा लेकिन मैं आप लोगों से एक बात कहा रहा हूँ सिनेमेटर ग्रॉफिक में कभी भी फेल नहीं हुए बहुत ही अच्छे तरीके से इन्हों ने सिनेमेटर ग्रॉफिक दिये फिल्म के विजुल्स, कैमरा वर्क और लोकेशन्स की खुबसूरती का बहतरीन तरीके से यह ध्यान रखते हैं, राजकुमार संतोशी की बात कर रहा हूँ यहाँ पर बात करें साउंड ट्रेक की एंड बैक्ग्राउंड स्कूर की तो देखो यहाँ पर सारा का सारा जो काम है वो भाई AR रह्मान को दिया हुआ है और AR रह्मान को पता है के मुझे कब और कितना म्यूजिक देना है और किस तरीके से देना है, सीन के हिसाब से कहाँ पर क्या रखना है कितना ट्योन छोड़ना है और कितना यहाँ पर रोकना है यह सब AR रह्मान को मालूम है, बहुत ही अच्छे तरीके से बागी बात करें देखो फिल्म की एडिटिंग की तो देखो यहां पर मैं आप लोगों को बता दूँ के एडिटिंग पे अभी काम चल रहा है अलाकि टीजर कट हो चुका है एडिटिंग पे काम चल रहा है और यह जो काम चल रहा है ना इसमें आमिर खान और राजकुमार संदोशी दोनों ही बैट रहे एडिटर के पास में और खुद बैट के सीन को सही करवा रहे हैं और उसको एडिट करवा रहे हैं अब यहाँ पर दोस्तों बात आती है marketing की and promotion की देखो यहाँ पर आमिर खान अपनी जो भी movies को ले के आते हैं बहले ही वो उसमें हो या ना हो लेकिन production house से जुड़ी हुई हो जैसे के लापता लेडीस थी अब लापता लेडीस को जब इन्होंने परमोशन करा था तो ये लोग ऐसे गाओं में गए थे मतलब जिस गाओं में ये movie shoot हुई है वहाँ तो गए ही गए थे लेकिन इसके अलावा और भी जगाओं पर गए थे तो इसका मतलब दोस्तों साफ है के इस movie का marketing and promotion करने में पीछे नहीं हटेंगे आमिर खान और इस बात की दोस्तों मैं गारंटी दे सकता हूँ बाकी है के देखो फिल्म की जो promotion strategy है फिल्म को कैसे promote किया जाएगा and किस परकार के trailers, posters and events ये लोग release करेंगे मैं सब आप लोग को बता चुका हूँ के teaser किस तरीके से आएगा और देखो यहाँ पे तो कहता हूँ के अगर ये लोग सिर्फ और सिर्फ टीजर ही release करें और ट्रेलर ना release करें तो सिर्फ जितने कम assets इसके बाहर आएंगे ऐधे video assets उतना ही जादा मदा हमें मूवी में देखने के माएगा जितने कम assets होंगे को कि देखो यहाँ पे टीजर भी दे दिया फिर ट्रेलर भी दे दिया तो यहाँ पे यह होगा कि यार मदा नहीं आएगा यह तो हमने सीन देगा तो जितना छुपा के रखेंगे न उतना दादा मदा आएगा लेकिन मैं आमिर खान को बहुत अच्छे तरीके सा जानता हूँ अगर आमिर खान ट्रेलर देंगे न तो उसमें वो समझ में नहीं आएगा कि अच्छली मैं जा क्या रहा है आला कि स्टोरी हमा पता होगी स्टोरी सबको पता है हर बड़ी मूवी को लेके हर बड़े स्टार को लेके कंट्रोवर्सी चलती ही चलती है ओवर्सीज की परफॉर्मेंस देखो गदर टू गदर टू ओवर्सीज में इतनी अच्छी नहीं चली थी लेकिन फिर भी इंडिया में उसने 40 करोल की ओपनिंग की थी अगर आपको याद नहीं होगा तो मैं आपको याद बता दूँ 40 करोल की गदर टू ने ओपनिंग की थी अब यहाँ पर देखा जाए कि गदर वन की वज़े से गदर टू को ओपनिंग मिली अब तो यहाँ पर सबने देख लिए न मूवी से इसकी उससे तो वो ना ही करो तो जादा बहतर होगा मैं क्याता हूँ कि हर मूवी अपने तरीके ते सही होती है लेकिन बशरते उसमें मेहनत हुई दिखे तो उसमें मेहनत दिखे कहां इसमें मेहनत हुई है और एक अच्छा कलाकार हो अच्छा डारेक्टर हो बद दिखनी चाहिए यह नहीं कि उल्टा सीथा पेल दिया अपना टाइगर श्रॉफ की कौन सी मूवी आई थी किरिती सेनन के साथ में वो जो थी बाकी देखो audience का response मैं कहता हूँ कि सनी पाजी की वज़े से इस movie को लोग बाग देखने आएंगे आएंगे तो यहाँ पर audience का response आप रहने ही दो word of mouth इस movie का इस तरीके से जाएगा कि आप लोग परिशान हो जाओगे कि भाई कोई तो बुराई कर दे कोई तो यहाँ पर बुराई कर दे इवन यहाँ पर पता है क्या होगा कहानी में कहानी में कोई किसी को कह ही नहीं सकता है कि कहानी बेकार है यहाँ पर पता है क्या होगा जो नमाजी होगे एंड उनका जो सिकंदर हया सिकंदर है जो एक्चुली में काहनी के अंदर है अब मुवी के अंदर इनोंने वोही नाम रखा है या कुछ और रखा है वो तो खेर मैं कहा नहीं सकता बाकी है कि दोगो फिल्म की कहानी बेहतरीन है और निर्देशक बाई राजकुमर संतोशी है एक्टिंग में मुख्य का लगार आप लोगों को पता है कि सनी पाजी है एंड आमिर खान साब है शवाना आजमी है प्रीती ज चालिस से पेंटालिस करोड इंडिया से ये हिंदी मार्केट में जाएगी जाएगी को देखो मुझे ऐसा लग रहा है कि आमिर खान प्रोडॉक्शन इसको पैन इंडिया लेवल पे शायद रिलीज ना करें मैं शायद बोल रहा हूं इसलिए को कि मुझे भी नहीं पता है क पैन इडिया लेवल पे रिलिईस करें इस मुवी को क्या अमिर खान बहुत कम अपने परद्लोचन हाल में पैन इडिया लेवल पे रिलीज करते हैं लेकिन हिंदी मार्केट में वह उस तरीके थैंपहला देते हैं अपनी मूवी को कि कोई उसको छोड़ता नहीं है बागी में रिलीज होगी मूवी लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये हिंदी मार्किट से ही अच्छा खासा रेस्पॉंस दिखा देगी डेट सो करोल के आसपास इसका जो है बजट आ रहा है 100 से डेट सो करोल के आसपास आ रहा है फाइनल बजट नमबर अभी आया नहीं है लेकिन मैं आप लोगों को पता रहा हूँ जो मुझे यहां पर पता चला डेट सो करोल के आसपास है इसका बजट बाकि मूवी अपने दो दिन में यानि के फर्स्ट विकेंड में आराम से इसका बजट निकाल लेगी आराम से निका करोल किये मैं तो चाहता हूँ कि मूवी हजार करोल कर दे लेकिन फिर भी अगर रुखती है मूवी तो कम से कम से कम दोसो 600 साले 600 करोल करे ही करे तब यहां पर सनी पाजी का क्या के रेज है और मैं यह समझता हूँ जो सनी पाजी के जो फैंस हैं बहुत तोड़ू है और और वो यहां पर एक बार नहीं, फिल्म को 40 बार भी देखेंगे जा जा के, क्योंकि उनको यहां पर भाई, फैन वार यहां पर बहुत तकड़े चल रहे हैं, और सनी पाजी की दोस्तों, यह जो मूवी आ रही है न, गदर टू के बाद में पहली मूवी है, और लगबग देखेंगे दो साल के बाद में वो दुबारा से दिखने वाले हैं, बड़े परदे पर, और यहां पर भाई, celebration भी होना चाहिए, celebration यहां पर बड़े परदे, जैसे के बाकी सब लोग के फैंस करते हैं, के भाई, फुल जड़ियां जड़ रही हैं, पटाके जल रहे हैं, बहुत सारी चीज़ होती हैं, तो यहां पर भी होना चाहिए, celebration, first day, first show का यहां पर नमबर लगना चाहिए, तो बताओ बाई, कौन-कौन excited दे इस मुवी के लिए, और कौन-कौन इस मुवी को first day, first show देखना चाहता है, और day one में मैंने तो अपना बता दिया है बाई, देखो day one में इंडिया से यह मुवी 50 क्रोल के आसपास, 40 से 50 के बीच में जाएगी, घदर टू से उपर जाएगी, हिंदी मार्किट की बात कर रहा हूं, हिंदी मार्किट में, अगर यह लोग पैन इंडिया लेवल पर रिलीज करते हैं, एक दो करोड़ रख लो, दादा महां से आएगा नहीं, ओवर्सीज में यह मुवी कितना कर सकती है, वो तो खेर एडवांस बुकिंग के बाद ही पता लगेगा, कि ओवर्सीज में क्या करेज है, लेकिन हिंदी मार्किट से इतना कर देगी, कि यह मुवी का डंका वैसे ही बच जाएगा, अब यह सोचों कि सनी पाजी को बड़े लेवल पर बनाया जाए, जैसे कि अभी जट आ रही है, जैट मुवी पैन इडे लेवल पर होगी, उसका करेज देख लेना आप लोग किस लेवल पर होगा, मेत्री मुवी ओवर्सीज में रिलीज करेगा, और मेत्री मुवी के अपना एक डिस्ट्रिबूटर्स हैं, तो यहां पर थोड़ा सा वेट जरूर करना पड़ेगा, मुझे ऐसा लगता है कि दो चार मुविया भी आने तो इससे फायदा देखना बॉर्डर टू को होगा, और बीच में एक तो फिल्में जो रिलीज होगी उनको भी होगा, तो इसी वज़े जो बाकी फिल्में, सफर हो अच्छी मूवी नहीं है, क्योंकि भाई देखो अगर वो अच्छी मूवी होती ही, तो भाई गदर टू से पहले रिलीज कर दी जाती है, तो पता है कि और यहां पर पता नहीं था कि सनी पाजी का यहां पर डंका दुबारा से बच सकता है, तो फिलाल यहां कि मुझे जित